Hello दोस्तों, आज हम जिस फिल्म के ट्रेलर का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है the kerala story. 22 नवंबर 2022 को इसका ट्रेलर लॉन्च होते ही फिल्म को लेकर समाज दो वर्गों में बंटता नजर आ रहा है। एक तरफ एक वर्ग विशेष इसे काल्पनिक और नफरत फैलाने वाला प्रोपेगेंडा बता रहा है, वहीं दूसरा वर्ग इसे केरला की सच्चाई और बत्तीस हज़ार हिंदू क्रिश्चियन लड़कियों का आईएसआईएस द्वारा प्लान्ड इस्लामिक कन्वर्जन बता रहा है। इस फिल्म की कहानी में कितनी सच्चाई है ये तो पूरी फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा, जो कि 5 मई को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। आइए अब बात करते हैं इस फिल्म के ट्रेलर की। फिल्म के ट्रेलर में दिखाया गया है कैसे एक हिंदू लड़की शालिनी उन्नी कृष्णन से फातिमा बन जाती है और बाद में कैसे न चाहते हुए भी उसे आईएसआईएस ज्वाइन कराया जाता है। कैसे शालिनी की आस्था पर सवाल उठाने से लेकर आईएसआईएस के क्राइम नेक्सस में फंसाने तक का काम एक ऑर्गेनाइज तरीके से किया जाता है। पूरे ट्रेलर में आईएसआईएस के टेरर मॉड्यूल और थॉट प्रोसेस को बहुत अच्छे तरीके से दिखाया गया है। इसमें दिखाया गया है कैसे बत्तीस हज़ार हिंदू और क्रिश्चियन लड़कियों को कन्वर्ट कराकर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बनाकर उन्हें सेक्स स्लेव बना दिया जाता है और बाद में उन्हें अफगानिस्तान, सीरिया, इराक के रेगिस्तानों में दफन कर दिया जाता है। ट्रेलर में केरल के पूर्व मुख्यमंत्री वी एस अच्युतानंद के बयान का भी जिक्र है, जिसमें उन्होंने कहा था कि अगले 20 सालों में केरल एक इस्लामिक स्टेट बन जाएगा। ट्रेलर एकदम रियलिस्टिक और लोगों की इमोशंस के साथ कनेक्ट करता है। दर्शक इसे कश्मीर फाइल्स की तरह देख रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत गंभीर विषय को उठाया गया है। ट्रेलर आते ही केरल विधानसभा में इस फिल्म को बैन करने की बात उठी थी और ये फिल्म की ये फिल्म मिस इन्फॉर्मेशन फैला रही है और इस पर एफआईआर भी की गई थी। त-, तमिलनाडु के एक जर्नलिस्ट ने central board of film certification को इस फिल्म पर बैन लगाने के लिए कहा था कि ये फिल्म कम्युनिटी टारगेट बेस्ड है। वहीं फिल्म डायरेक्टर ने कुछ समय पहले ट्वीट करके कहा था कि पहले फिल्म देख लीजिए और बाद में अपनी राय बनाइए। खैर, 5 मई को फिल्म रिलीज होते ही हम अपने इसी चैनल Movie Ghar पर फिल्म का रिव्यू लेकर आएंगे। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।